European Continental के North में एक देश है Earth के North Pole के पास होने के कारण ये देश बहुत ठंडा है और वर्फिली पहाड़ियों और Glacierों से भरा हुआ पड़ा है इस देश को The Land of Midnight Sun यानि Kingdom of Norway कहते हैं आए जानते हैं Norway देश के बारे में कुछ Unbelievable Fact नौर्वेज देश की रैधानी ओसलों से करीब 75 किलोमीटर दूर एक आइलेंड पर बस्टोय नाम की जेल है यहां रहने वाले क्रिमनल्स पर murder, rape और smuggling के मुकदमे हैं हैरानी करने वाली बात यह है कि यहां की क्रिमनल्स के लिए जेल छुट्टी मानाने की जगा है इस जेल में कैईदियों को इंटरनेट की सुविदा भी मिलती है इस जेल में कैईदियों को लगबग हर काम करने की छूट है ऐसा इसलिए क्योंकि नौर्वे सरकार का कहना है अपराध सुधारने का परियास पहले दिन से ही सुरू होना चाहिए 1999 में नौर्वे की सुप्रीम कोट ने अमेरिका के एक ड्रग स्मॉगलर को सरण देने का फैसला किया क्यूंकि उनके अनुसार अमेरिका के जेल इंसानों के रहने लाइक जगा नहीं है इस देश के नागरिक दुनिया में किसी भी दूसरे देश के ज्यादा किताब पढ़ते हैं और वो हर साल औस्तन 500 क्रोनर यानि लगभग 5000 रुपे किताब पर खर्च करते हैं अगर आप नौरवे में कोई अच्छी किताब लिखते हैं तो वहां की सरकार 1000 कौपीस खरिद लेगी ताकि उसे देश भर की लाइबरेरी में रखा जा सके यहां हर साल 2000 से ज्यादा किताब परकासित होती है साल 2008 में नौरवे में एक पेंग्वीन को नाइट की उपाधी दी गई उस पेंग्वीन का नाम निल्स उलाओ था उसे ये उपाधी सेना में काम करने के लिए दी गई थी नौरवे देश के नौर्थ साइड में सर्दियों के दवरान सुरज कभी नहीं निकलता है यहाँ पोलर नाइट होता है और गर्मियों के महीने में मई से जुलाई तक लगवक 76 दिन सुरज कभी नहीं डूपता है यहाँ रात 12 बच के 43 मिनट पर सुरज छिपता है और महाँ 40 मिनट के अंतराल पर उप जाता है यह घटना नौर्वे के नौर्थ साइड पर मौझूद हैंफेस सार में होती है नौर्वे के लॉंग एर बिन सार दुनिया की सबसे उत्री सार है लगवक 2000 अबादी वाला इस गाउं में पिछले लगवक 70 सालों से किसी भी मुर्दे को दफनाया नहीं गया है यदि कोई बिमार हो या उमरदाराज हो तो उसे दूसरे सार भेज दिया जाता है कहा जाता है इस गाउं में लोगों को मरना मना है ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां की जमीन पर हमेशा बर्फ जमी रहती है इसलिए दफनाय गयला से डिकंपोज नहीं होती सेफ रहती है वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाईए और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए